तो हाँ प्यारे बच्चों, नमस्कार, स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। अगर आप कक्षा 11 साइंस के विद्यार्थी हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको कक्षा 11 और कक्षा 11 हाफ ईयरली एग्जाम 2023-24 यानी अर्धवार्षिक परीक्षा 2023-24 का जो सिलेबस है कक्षा 11 साइंस का, वो ऑल सब्जेक्ट का जो सिलेबस है हाफ ईयरली का, वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूँ। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है क्योंकि कक्षा ग्यारह साइंस के सभी सब विषयों का जो सिलेबस है वो फाइनली आपके जारी कर दिया है हाफ ईयरली एग्जाम का। अगर आप इसके अकॉर्डिंग तैयारी करोगे तो आप हाफ ईयरली में एक अच्छा जो स्कोर है वो अचीव कर सकते हैं, अच्छे मार्क्स हैं वो अचीव कर सकते हैं। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है। और वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी बच्चों से मेरी एक रिक्वेस्ट है, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए। तो प्यारे बच्चों, कक्षा 11 साइंस के सभी सब्जेक्ट के का जो सिलेबस है हाफ ईयरली एग्जाम 2023-24 का, वो इस वीडियो के अंदर आपको मिलने वाला है। और इसका जो पीडीएफ है वो आपको कहां पर मिलेगा, कैसे आपको डाउनलोड करना है, तो इसी वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है। तो देखिए, सबसे पहले कक्षा 11 साइंस के अंदर हिंदी अनिवार्य है, क्योंकि हिंदी है, हिंदी और इंग्लिश ये सभी, चाहे आप कॉमर्स ले रखी हो, चाहे आपने चाहे आर्ट्स ले रखी हो, चाहे आपने साइंस ले रखी हो, सभी में ये आपके अनिवार्य है। तो हिंदी अनिवार्य का जो सिलेबस है प्यारे बच्चों वो आप देख सकते हैं। हाफ ईयरली का पूरा सिलेबस आपको इसमें मिल जाएगा, कंप्लीट सिलेबस आप देख सकते हैं। और इसका स्क्रीनशॉट अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। और इसी के अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी है हाफ ईयरली एग्जाम की और अच्छे मार्क्स है वो अचीव कर सकते हैं। ये 70 मार्क्स का पेपर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि 70% सिलेबस है वो निर्धारित है आपके हाफ ईयरली में। और उसके बाद में ये आपके इंग्लिश कंपलसरी का सिलेबस दे रखा है, तो इंग्लिश कंपलसरी का जो सब्जेक्ट है, जो सिलेबस है वो भी आप देख सकते हैं। हाफ ईयरली का पूरा सिलेबस आपको इसमें मिल जाएगा और इसी के अकॉर्डिंग आपको इंग्लिश की तैयारी करनी है। और इंग्लिश का जो पेपर है हाफ ईयरली का वो भी आपके यहाँ पर 70 मार्क्स का आने वाला है। और उसके बाद में मैं बात करूं साइंस में जो तीसरा सब्जेक्ट है आपके भौतिक विज्ञान यानी फिजिक्स, तो ये फिजिक्स का सिलेबस प्यारे बच्चों आप देख सकते हैं। फिजिक्स का पूरा सिलेबस इसमें दिया गया है कि कौन-कौन से चैप्टर आपको नहीं पढ़ने हैं, कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं। तो पूरा सिलेबस आप देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। और ये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, 50 मार्क्स का जो पेपर है वो देखने को मिलेगा हाफ ईयरली में। और उसके बाद में प्यारे बच्चों में बात करूं नेक्स्ट जो सब्जेक्ट है साइंस का, रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री, तो केमिस्ट्री का जो सिलेबस है वो भी देख सकते हैं। 9 चैप्टर आपको देखने को मिलेंगे हाफ ईयरली में और इन्हीं 9 चैप्टर से आपके क्वेश्चन आएंगे और ये 50 मार्क्स का पेपर आपको देखने को मिलेगा। और उसके बाद में देखिए नेक्स्ट हम बात करें जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी, तो बायोलॉजी का जो आप देख सकते हैं कंप्लीट, और बायोलॉजी में कौन-कौन से चैप्टर आएंगे आपके हाफ ईयरली में और उनसे किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, कितने मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, पूरा प्रोसेस यहाँ पर दे रखा है। ये भी आपके 50 मार्क्स का आने वाला है। और उसके बाद में ये आपके मैथमेटिक्स का सिलेबस दे रखा है, तो मैथमेटिक्स में भी आप देख सकते हैं टोटल 14 चैप्टर हैं और कौन-कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का आएगा तो पूरा आप देख सकते हैं। और ये आपके 70 मार्क्स का पेपर आने वाला है। और उसके बाद में मैं बात करूं आपके कृषि विज्ञान, तो कृषि विज्ञान का जो सिलेबस है प्यारे बच्चों वो भी आप देख सकते हैं। इसमें यहाँ पर दे रखा है अंक विभाजन अर्धवार्षिक परीक्षा, यानी जो भारतीय कृषि का इतिहास, शाखाएं, महत्व और क्षेत्र, ये आपके 3 नंबर, मौसम और जलवायु ये आपके 5 नंबर। तो पूरा जो सिलेबस है मेरे प्यारे बच्चों वो आप देख सकते हैं 50 नंबर का आने वाला है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट है आपके कृषि रसायन विज्ञान, यानी ये एग्रीकल्चर केमिस्ट्री का है। तो कंप्लीट आप देख सकते हैं 13 चैप्टर हैं, 13 में से आपको 12वां और 13वां ये नहीं पढ़ना है क्योंकि ये नहीं आएगा आपके हाफ ईयरली में, और एक पांचवा छठा नहीं आएगा आपके, और 50 नंबर का ये पेपर आपको देखने को मिलेगा। और देखिए कंप्लीट जो सिलेबस है वो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, ये आपके कृषि जीव विज्ञान का सिलेबस है। तो कृषि जीव विज्ञान का सिलेबस भी मेरे प्यारे बच्चों आप देख सकते हैं, यहाँ पर 15 से लेके और 21 तक के जो चैप्टर हैं वो आपको नहीं पढ़ने हैं, बाकी ऊपर के सारे चैप्टर पढ़ने हैं। और ये 50 मार्क्स का आपको देखने को मिलेगा। पूरा सिलेबस मैंने इस वीडियो में आपको बताया है और इसका पीडीएफ है वो आपको कहाँ पर मिलेगा, तो प्यारे बच्चों डिस्क्रिप्शन में मैंने व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप है उसका लिंक दे रखा है, उनको आपको ज़रूर ज्वाइन करना है। पीडीएफ है वो आपको वहीं पर मिलेगी और उसको अच्छे से आप डाउनलोड कर सकते हैं, अच्छे से आप अपना सिलेबस देख सकते हैं और अच्छे से आप हाफ ईयरली एग्जाम 2023-24 की प्रिपरेशन कर सकते हैं।